Hello everyone, welcome to our course. तो हम यहाँ पे एक बात कर रहे थे अबाउट द क्लास सिक्स की NCERT our past part one, उसके सिक्स चैप्टर्स जो है हम ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं। So now we are going to start the chapter number seven, the Ashoka emperor who gave up the war की एक ऐसे एम्परर जिन्होंने वॉर को गिव अप कर दिया था। क्या रीजन थे कि जिनकी इतनी बड़ी किंगडम थी, इतनी बड़ी एम्पायर थी उनकी, बट उन्होंने वॉर को ही गिव अप कर दिया था, ऐसा क्या रीजन था उसके बारे में हम जो है इस चैप्टर नंबर सेवन में बात कर रहे थे। जैसे कि हम देखते हैं कि यहाँ पे नई चेंजेस आ रहे थे हमारी सोसाइटी में, तो उन चेंजेस को समझने की कोशिश कर रहे थे, जो थिंकर्स होते हैं वो उन्हें समझने की कोशिश कर रहे थे। हमने बुद्धिज्म की बात की थी, जैनिज्म की बात की थी चैप्टर नंबर सिक्स में, एंड इवन हिंदुइज्म में भी के चेंजेस आ रहे थे। लाइक आश्रम्स की बात की थी, आश्रम्स यहाँ पे डेवलप किए जाते हैं। आश्रम में जो स्टेजेस होती हैं लाइफ की, फोर स्टेजेस में लाइफ को डिवाइड किया जा सकता है, उसके बारे में बात की थी। तो नाउ हम अब यहाँ पे बात करेंगे कि ऐसी बड़ी किंगडम की उनके क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस थे, किस तरह से जो है वो बड़ी किंगडम बनती है, किस तरह से वो एम्पायर बनती है, या फिर Ashoka जो है, राइट, Ashoka जो है उन्होंने वॉर को क्यों गिव अप कर दिया था, जो कि इतनी बड़े किंगडम के, इतनी बड़े एम्पायर के वो एम्परर थे, उसके बारे में बात करेंगे। ओके, एक सबसे बड़ी किंगडम जो होती है, एक very big kingdom is known as an empire. Okay, जनपद की बात की है हमने, महाजनपद की बात की है। नाउ अब उन्हीं महाजनपद में से जो है कुछ महाजनपद थे जो कि एक ऐसा महाजनपद था जिसे हम जो है मौर्यन एम्पायर भी बोल सकते हैं। ये जो मौर्यस थे, ओके, इनकी एम्पायर को जो है सबसे बड़ी एम्पायर जो है वो बोला जाता है एंशिएंट इंडिया की। इन्होंने जो है ऑल ओवर द इंडिया यहाँ पे अपना जो है कंट्रोल किया हुआ था। इनकी काफी बड़ी किंगडम थी जो कि एक एम्पायर बन जाती है। ओके, एंड जो Ashoka जो है वो मौर्यन एम्पायर से ही बिलोंग करते हैं, राइट। तो जो लाइंस अभी आप अपने नोट्स के ऊपर देखते हो, कॉइन्स के ऊपर भी देखते हो, उसकी भी काफी लंबी हिस्ट्री है। जो सबसे पहले लाइंस को यहाँ पे यूज किया गया था वो मौर्यस के द्वारा ही यूज किया गया था। तो मौर्यस जो है वो क्या करते थे, उन्होंने जो है इन्हें स्टोन के ऊपर जो है कार्व्ड आउट किया था। बड़े बड़े पत्थर जो होते हैं उनके ऊपर इन्होंने कार्व्ड आउट किया था। वहां पे स्टोन जो लाइन्स होते हैं वो बनाए गए थे। एंड इवन जो है इनका एक काफी बड़ा स्टोन पिलर भी है, सारनाथ में लोकेटेड है, उसके ऊपर जो है इसकी मूर्ति बनाई गई थी लाइन की, वो वहां पे रखी गई थी। तो ये जो लाइंस हैं ये यहीं से बिलोंग करते हैं, यहीं पे जो है सबसे पहले यूज किए गए थे एंड यहीं से जो है यहाँ पे हमारे भारत के लोगों ने इसे उठाया है, राइट। वो जो है चीजें यहाँ पे यूज की जाती हैं। सो, उस समय में जो है सबसे काफी ज्यादा जो है पिलर, थाउजेंड की मात्रा में जो पिलर हैं वो सारनाथ में बनाए गए थे, Ashoka के समय में बनाए गए थे। वो जो है काफी फेमस है। Ashoka ने जो है थाउजेंड्स की मात्रा में जो पिलर्स हैं वो सारनाथ में बनाए थे।
एंड उनके ऊपर जो भी इनके रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, अगर कोई भी मैसेज इन्होंने अपनी प्रजा तक पहुंचाना है तो वो क्या करते थे, वो इन पिलर्स के ऊपर जो है वो खुदवा दिया करते थे, उनके ऊपर जो है वो इंस्क्राइब कर दिया करते थे। या फिर अपनी वॉर को, अगर कोई वॉर जो है वो जीत के आए हैं तो उसे जो है वो कमेमोरेट करना चाहते हैं तो उसे भी जो है वो क्या करते थे, वो इन पिलर्स के ऊपर ही खुदवा दिया करते थे। तो काफी ज्यादा पिलर बनाए गए थे काफी सारे रीजंस की वजह से। तो Ashoka जो थे उन्हें जो है ग्रेटेस्ट रूलर की कैटेगरी में लिया जाता है। जो भी हिस्ट्री में जितने भी ग्रेटेस्ट रूलर्स रहे हैं उनमें से एक थे Ashoka. And and on his instructions inscriptions were inscribed on the pillars. तो जैसे कि मैं आपको बता चुकी हूँ कि इनकी जो इंस्ट्रक्शंस थी या फिर इंस्क्रिप्शंस थी उन्हें जो है पिलर्स के ऊपर जो है यहाँ पे इंस्क्राइब किया गया था। एंड इवन रॉक सरफेसेस जो होती हैं, तो ओनली पिलर्स के ऊपर नहीं थी, यहाँ पे हार्ड सरफेसेस जो होती हैं या फिर कोई दीवार हो गई या फिर कोई भी रॉक सरफेस होगी, उनके ऊपर भी इन्होंने जो है अपने इंस्ट्रक्शंस को खुदवाया था। बट पिलर्स की अगर बात करें तो थाउजेंड की मात्रा में इन्होंने पिलर्स बनाए थे, उनके ऊपर भी इन्होंने इंस्क्रिप्शंस लिखी थी। हाउएवर रॉक सरफेसेस के ऊपर भी इन्होंने जो है काफी सारे जो इंस्ट्रक्शंस होती हैं वो यहाँ पे लिखी थी। तो अगर हम बात करें इन, इन इंस्क्रिप्शंस की तो इनके बारे में हम जो है बाद में बात करेंगे, बट सबसे पहले हम यहाँ पे देखेंगे कि इनके किंगडम को, क्योंकि हम जनपद की बात कर रहे हैं तो उन्हीं जनपद में से जो है कुछ ऐसे जनपद जो काफी ज्यादा राइज होते हैं वो महाजनपद बन जाते हैं। बट अब जो है इनका महाजनपद जो है इसे एम्पायर क्यों बोला जाता है, वो एम्पायर किस तरह से बनता है, राइट, उसके बारे में सबसे पहले देखेंगे एंड बाकी चीजें जो हम बाद में कवर करेंगे। Okay, so the empire that Ashoka ruled, जो Ashoka जिस एम्पायर को रूल कर रहे थे उसे जो है किसके द्वारा फाउंड किया गया था, ये चीज भी आपको माइंड में रखनी है। That is the most important thing from your exam point of view. तो चंद्रगुप्त मौर्य जो है, जो कि Ashoka के दादाजी थे, उनके ग्रैंडफादर थे, उन्होंने इस एम्पायर को फाउंड किया था 2300 इयर्स अगो। 2300 साल पहले जो है चंद्रगुप्त मौर्य जो है उन्होंने अशोकन या फिर मौर्य एम्पायर जो है उसे जो है फाउंड किया था। ओके, तो चंद्रगुप्त जो है, अगर चंद्रगुप्त मौर्य की बात करें जिन्होंने मौर्य एम्पायर को फाउंड किया था, उनकी सपोर्ट के लिए एक उनके पास काफी वाइज मैन थे जिन्हें हम जो है चाणक्य के नाम से जानते हैं। चाणक्य को जो है कौटिल्य भी बोला जाता है, तो ये भी चीज आपको माइंड में रखनी है। चाणक्य एंड कौटिल्य जो है वो सिंगल पर्सन है। ओके, एंड चंद्रगुप्त को किन्होंने सपोर्ट किया था, चाणक्य ने या फिर कौटिल्य ने सपोर्ट किया था, राइट। एंड जो चाणक्य थे वो इतने वाइज मैन थे कि उन्होंने जो है अर्थशास्त्र लिखी थी। सबसे पहले अर्थशास्त्र जो है वो चाणक्य के द्वारा या फिर कौटिल्य के द्वारा ही लिखी गई थी। एंड जितने भी चाणक्य के आइडियाज हैं उन्होंने एक बुक में लिखी है जिसका नाम है अर्थशास्त्र, राइट। सो इकोनॉमिक्स की अगर हम यहाँ पे बात करें तो वो उनके द्वारा ही सबसे पहले लिखी गई थी, चाणक्य के द्वारा, कौटिल्य के द्वारा। ओके, एंड यहाँ पे इनकी एम्पायर में जो है काफ़ी सारी सिटीज़ भी थी, जो अभी प्रेजेंटली अगर हम बात करें सिटीज़ की, इस तरह की सिटीज़ जो है वहाँ पे थी मौर्य के एम्पायर में। तो उन सिटीज़ की अगर हम बात करें, सबसे पहले आ जाती है जो इनकी कैपिटल थी। तो मौर्य एम्पायर की कैपिटल कौन सी थी, ये भी यहाँ पे चीज़ आपको माइंड में रखनी है। पाटलिपुत्र जो है वो इनकी कैपिटल थी। एंड नेक्स्ट है यहाँ पे तक्षशिला एंड नेक्स्ट है उज्जैन। तो ये तीन जो ऐसी सिटीज थी जो कि काफी ज्यादा डेवलप थी, काफी ज्यादा फेमस थी। ओके, एंड तक्षशिला जो है वो क्यों फेमस थी, ये एक तरह से जो नॉर्थ वेस्ट पार्ट है हमारे भारत का, जो सबसे ऊपर वाला पार्ट है नॉर्थ वेस्ट पार्ट जो है, ये ये जो सिटी है वो एक गेटवे बनाता था to the north west part. Mean वहां पे भी ये कंट्रोल कर सकते थे through the Taxila north west area में, इंक्लूडिंग सेंट्रल एशिया जो है, राइट, यहाँ से जो है सेंट्रल एशिया या फिर जो नॉर्थ वेस्ट पार्ट है हमारे भारत का, उससे जो है कंट्रोल में किया जा सकता था। वाइल अगर उज्जैन की बात करें तो एक उज्जैन को वो एक रूट के तौर पे देखा करते थे नॉर्थ टू साउथ इंडिया में जाने के लिए। तो जैसे कि आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ, पूरे नॉर्थ से लेके साउथ इंडिया के आसपास तक जो है इनका कंट्रोल हुआ करता था। ओके, एंड जो मर्चेंट्स हैं, ऑफिशियल्स हैं, क्राफ्ट पर्सन्स हैं, they probably lived in these cities. तो वो जो है इन सिटीज में ही रहा करते थे। मर्चेंट्स हो गए, ऑफिशियल्स हो गए, या फिर जो क्राफ्ट पर्सन्स हैं वो यहाँ पे सभी लोग आपको मिल जाया करेंगे। एंड दूसरे एरियाज की अगर हम यहाँ पे बात करें इन सिटीज को छोड़ के, तो यहाँ पे जो है विलेजेस हुआ करते थे, यहाँ पे फार्मर्स किसान हो गए या फिर जो हर्डर्स होते वो रहा करते थे। तो कुछ एरियाज में लाइक सेंट्रल इंडिया हो गया, यहाँ पे फॉरेस्ट हुआ करते थे। यहाँ पे जो लोग हैं वो अपने फॉरेस्ट प्रोड्यूस को गैदर किया करते थे एंड वहाँ पे वो एनिमल्स को भी हंट किया करते थे अपने खाने के लिए। तो यहाँ पे जो है हर एक चीज़ यहाँ पे आपको मिल रही है, बड़ी सिटीज़ भी मिल रही हैं, बड़ी सिटीज़ में मर्चेंट्स हैं, ऑफिशियल्स हैं, क्राफ्ट पर्सन रह रहे हैं। ओके, एंड दूसरे एरियाज हो गए विलेजेस भी हैं, वहाँ पे फार्मर्स रह रहे हैं, हर्डर्स रह रहे हैं। लाइक अगर उसके बात करें सेंट्रल इंडिया की, यहाँ पे फॉरेस्ट भी हैं एंड वहाँ पे जो लोग हैं वो यहाँ पे खाना इकट्ठा करते हैं, फॉरेस्ट प्रोड्यूस को इकट्ठा किया करते हैं एंड इवन जो है हंटिंग भी वो वहाँ पे करते हैं। ओके, एंड डिफरेंट पार्ट जो थे यहाँ पे एम्पायर के, वहाँ पे जो लोग हैं वो डिफरेंट लैंग्वेजेस भी बोला करते थे एंड इवन जो है डिफरेंट काइंड ऑफ फूड भी वो खाया करते थे, डिफरेंट काइंड के जो है वो कपड़े भी यहाँ पे पहना करते थे। तो यहाँ पे एक डाइवर्सिटी थी इनके uh, इनके एम्पायर में, एक आपको डाइवर्सिटी देखने को मिलेगी। जिस तरह से अभी हम इंडिया की बात करें तो यहाँ पे एक डाइवर्स नेशन है, डिफरेंट लैंग्वेजेस बोली जाती हैं, डिफरेंट त्यौहार यहाँ पे मनाए जाते हैं एंड डिफरेंट तरह के फूड्स हैं यहाँ पे अवेलेबल, डाइवर्सिटी आपको यहाँ पे मिलती है। सिमिलरली जो है इनके एम्पायर में भी ये डाइवर्सिटी आपको देखने को मिलेगी। बड़ी बड़ी सिटीज़ भी हैं यहाँ पे, हर तरह के कारीगर भी हैं, ऑफिशियल्स भी हैं, व्यापारी भी हैं, विलेजेस भी हैं, यहाँ पे फार्मर्स एंड हर्डर्स रहते हैं, फॉरेस्ट हैं वहाँ पे, राइट। वहाँ पे जो है फॉरेस्ट प्रोड्यूस को इकट्ठा किया जा सकता है एंड एनिमल्स को भी यहाँ पे हंट किया जाता है। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी।
तो आगे अगर हम यहाँ पे बात करें डायनेस्टी क्या होती है, डायनेस्टी किसे बोला जाता है, डायनेस्टी वर्ड की अगर अगर परिभाषा की बात करें तो वो किस चीज के लिए यूज की जाती है, तो देखते हैं उसे। अगर सेम फैमिली के मेंबर जो है one by one, right, one after the another जो है वो जो है यहाँ पे रूलर्स बन जाते हैं। मीन दादा है, दादा के बाद जो है उसका बेटा है, बेटे के बाद में जो है उसका बेटा है, तो वन बाय वन जब वो रूलर बनते हैं तो वो जो फैमिली है उसे डायनेस्टी बोला जाता है। ओके, तो ये जो मौर्य एम्पायर थी इसे मौर्य डायनेस्टी भी बोला जाता है। चंद्रगुप्त थे, चंद्रगुप्त के बाद में जो है उनके बेटे थे यहाँ पे बिंदुसारा, वो रूलर बनते हैं। एंड बिंदुसारा के बाद में उनके बेटे थे Ashoka, वो रूलर बनते हैं। तो एक डायनेस्टी, एक हायरार्की जो होती है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। तो चंद्रगुप्त जो है यहाँ पे अगर बात करें मौर्यन डायनेस्टी की बात करें तो इसे डायनेस्टी इसी की वजह से बोला जाता है क्योंकि जो है इनके एक ही फैमिली के जो रूलर्स जो है वो वन आफ्टर द अनदर यहाँ पे रूलर्स बनते हैं इस एरिया के, मौर्यन एम्पायर के, राइट। सो अब ये जो एम्पायर्स हैं, ये तो आपको पता चल गया होगा कि जो मौर्यन एम्पायर उसे एम्पायर क्यों बोला जाता है, ये तो आपको पता चल गया होगा क्योंकि वहां पे हर एक चीज अवेलेबल है एंड वास्ट एरिया जो है इनके पास है, इनके कंट्रोल में है। अब जो है ये जो एम्पायर्स होती है वो किंगडम से जो है डिफरेंट किस तरह से होती हैं, राइट, उसके बारे में बात करेंगे। अगर हम बात करते हैं एम्परर्स की, they need more resources than the kings. Emperors को जो है राजाओं से, राजा जो होते हैं छोटे से एरिया, किंगडम जो होता है छोटा एरिया होता है, बट एम्पायर जो होती है वो ऑल ओवर द इंडिया हो गया, यहाँ पे काफी बड़ा एरिया होता है, काफी बिग किंगडम होता है, उसे एम्पायर बोला जाता है, as I had already told you. तो अब जो एम्परर्स होते हैं, उनके जो रूलर्स होते हैं एम्पायर के, उन्हें एम्परर्स बोला जाता है, उन्हें जो है ज्यादा रिसोर्सेज की यहाँ पे जरूरत रहती है हर एक चीज को कंट्रोल करने के लिए than the kings. Okay, because empire जो होती हैं वो लार्जर होते हैं देन दी किंगडम्स एंड इन्हें जो है अब प्रोटेक्ट करने के लिए बिग आर्मीज की भी जरूरत रहती है, बड़ी बड़ी आर्मीज की भी जरूरत रहती है। ओके, तो आप जो है बिग आर्मीज अगर इन लोगों ने बतानी है, बनानी है यहाँ पे सॉरी, तो उन्हें जो है लार्ज नंबर ऑफ ऑफिशियल्स भी चाहिए इन आर्मीज को कंट्रोल करने के लिए, जो कि यहाँ पे टैक्सेस को कलेक्ट करेंगे, क्योंकि इन्होंने जो है यहाँ पे टैक्सेस भी अब कलेक्ट करने हैं हर एक चीज को जो है मेंटेन करने के लिए, मेंटेनेंस के लिए इन्हें जो है अब पैसे की भी जरूरत रहेगी, तो वो पैसा कहाँ से आएगा, वो टैक्सेस के थ्रू जो है ये इकट्ठा किया करते थे। तो इन चीज़ों के बारे में हम जो है अपने लास्ट लेसन्स में कवर कर चुके हैं कि इतनी बड़ी एम्पायर्स को जो है किस तरह से जो है वो अपने कंट्रोल में करते हैं, उसे जो है किस तरह से मेंटेन करते हैं। ओके, तो आप जो है लार्ज नंबर ऑफ ऑफिशियल्स भी चाहिए टैक्सेस को कलेक्ट करने के लिए, इन्हें बिग आर्मीज भी चाहिए अपने एम्पायर को प्रोटेक्ट करने के लिए। ओके, तो इस तरह से जो किंगडम्स होते हैं वो एम्पायर से डिफरेंट होते हैं।
अब जो है ये एम्पायर को रूल किस तरह से करते थे, किसे किस तरह से जो है वो यहाँ पे एम्पायर को रूल कर रहे हैं। जैसे कि already I had told you कि जो एम्पायर होती है काफ़ी बड़ी होती हैं एंड तो इसी की वजह से जो डिफरेंट पार्ट्स होते हैं, डिफरेंट पार्ट जो होते हैं इन इन एम्पायर्स के, उन्हें जो है डिफरेंटली ही रूल आउट किया जाता था। ओके, दी जो एरिया है यहाँ पे पाटलिपुत्र जो कि इनकी कैपिटल है, उसके आसपास का जो एरिया है वो क्या था यहाँ पे, वो डायरेक्ट एम्परर के कंट्रोल में था। अब पाटलिपुत्र जो है उसे डायरेक्टली कौन कंट्रोल कर रहा है, जो रूलर है वहाँ के, जो एम्परर हैं मौर्यन एम्पायर के, वो उसे कंट्रोल कर रहे थे। ओके, इसका मीनिंग है कि यहाँ पे जो है कुछ ऑफिशियल्स अपॉइंट किए गए थे एम्परर के द्वारा टैक्सेस को इकट्ठा करने के लिए। तो ये टैक्सेस किन किन से इकट्ठा किए जाते थे, फार्मर्स से, हार्डर से, क्राफ्ट पर्सन हो गए या फिर ट्रेडर्स हो गए, इनसे जो है यहाँ पे टैक्सेस इकट्ठा किए जाते थे, जो कि यहाँ पे विलेजेस में या फिर टाउन्स में रहा करते थे, पाटलिपुत्र के आसपास की अगर हम यहाँ पे बात करें। ओके, एंड ऑफिशियल, ये जो ऑफिशियल्स हुआ करते थे, ये जो ऑफिसर्स हुआ करते थे, वो उन लोगों को पनिशमेंट भी देते थे जो उनकी आज्ञा नहीं मानते थे या फिर टैक्सेस वो पे नहीं करते थे। ओके, एंड ये जो ऑफिसर्स हैं जो इन्होंने हायर किए हुए हैं यहाँ पे, इन्हें जो है सैलरीज भी दी जाती थी, तो एक प्रॉपर सैलरीज भी इन्हें दी जाती थी। एंड इवन इन्होंने जो है मैसेंजर्स भी रखे हुए थे, एक दूत जो होते वो भी यहाँ पे रखे हुए थे। दूत क्या करते हैं, ये मैसेंजर्स क्या करते हैं, जो रूलर्स होते हैं उनके जो भी मैसेजेस हैं उन्हें ऑफिशियल्स तक पहुंचाने के लिए या फिर ऑफिशियल्स के ऊपर जो है नजर रखने के लिए ये जो मैसेंजर्स भी यहाँ पे रखे हुए थे इन्होंने, राइट। तो ये चीजें आपको यहाँ पे माइंड में रखनी है कि कौन कौन से ऑफिसर्स यहाँ पे थे। एक ऑफिसर इन्होंने टैक्सेस को कलेक्ट करने के लिए रखे हुए हैं एंड उन्हें जो है उनके ऊपर नजर रखने के लिए या फिर उनके तक मैसेज पहुंचाने के लिए रूलर्स के इन्होंने मैसेंजर्स भी रखे हुए हैं। ओके, एंड ऑफ कोर्स जो एम्परर है, अब इन सब के ऊपर कौन है, एम्परर है, जो कि इन सभी को सुपरवाइज करेगा, इन ऑफिसर्स को, इन मैसेंजर्स को वो सुपरवाइज करेगा। Okay, with the help of the royal family and the senior ministers. And emperor ने अब अपने पास जो है कुछ सीनियर मिनिस्टर्स भी रखे हुए हैं एंड रॉयल फैमिली के जो भी इनके आसपास के आ, कुछ मेंबर्स हैं, फैमिली मेंबर्स हैं, वो भी उनको सपोर्ट करते थे यहाँ पे इन मैसेंजर्स को एंड इन ऑफिशियल्स को इनके ऊपर नजर रखने के लिए, इन्हें सुपरवाइज करने के लिए, राइट। एंड अब जो है ये तो पाटलिपुत्र के आसपास की बात हुई। एंड अब जो है कुछ और भी एरियाज थे इनके कंट्रोल में, कुछ और भी प्रोविंसेस थे, तो इन्हें जो है कहाँ से रूल किया जाता था, from the provincial capital such as the Taxila और द उज्जैन। यहाँ पे कुछ छोटी मोटी और भी कैपिटल्स इन्होंने बनाई हुई थी जो प्रोविंशियल कैपिटल्स थी, तक्षशिला हो गया एंड उज्जैन होगी, तो वहां से भी ये जो है कुछ एरियाज को रूल किया करते थे। Okay, although there was some amount of control from the Pataliputra and जो रॉयल प्रिंसेस थे उन्हें जो है अब जो है एक एम्परर हैं वो तो पाटलिपुत्र में बैठे हुए हैं एंड कुछ और रॉयल प्रिंसेस हैं यहाँ पे, उनके ब्रदर्स हो गए, उनके कजन्स हो गए यहाँ पे एम्परर के, तो उन्हें जो है प्रिंसेस जो होती है जिन्हें रॉयल प्रिंसेस बोला जाता है, उन्हें एज ए गवर्नर या फिर लोकल कस्टम्स के तरह जो है यहाँ पे भेजा जाता है तक्षशिला एंड उज्जैन में। मीन उन्हें जो है गवर्नर बना के वहाँ पे भेजा जाता है and local customs and rules were probably followed. तो वहाँ पे जो, जो भी रूल्स एंड रेगुलेशन थे उन्हें फॉलो किया जाता है जो उस एरिया के रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं। मीन यहाँ पे उज्जैन की बात करें, तक्षशिला की बात करें, तो वहाँ पे लोकल उनके ट्रेडिशंस जो हैं उन्हें फॉलो किया जाता है। लोकल यहाँ पे रूल्स एंड रेगुलेशंस उनके लिए बनाए हुए थे। तो इन ये जो रूल्स एंड रेगुलेशंस को एक तरह से जो है कंट्रोल करने के लिए या फिर इन एरिया को कंट्रोल करने के लिए रॉयल प्रिंसेस को एज ए गवर्नर वहां पे भेज दिया जाता था, जो कि रॉयल फैमिली के मेंबर ही हुआ करते थे। Okay, beside there were vast areas between these centres and in centre, ये जो सेंटर्स की यहाँ पे बात हो रही है, तक्षशिला हो गया, उज्जैन हो गया या फिर पाटलिपुत्र हो गया, इनके आसपास कुछ और भी एरियाज थे, राइट। तो हेयर जो है Mauryas try to control roads and rivers. तो दूसरे एरियाज में मी तक्षशिला, उज्जैन, पाटलिपुत्र के बीच का जो एरिया यहाँ पे बनता था उसके वो जो है रोड्स एंड रिवर्स जो होती हैं वो यहाँ पे मौर्यास ने अपने कंट्रोल में की हुई थी, जो कि इनके लिए ट्रांसपोर्ट का एक साधन बन, बनता था, राइट। वो ट्रांसपोर्ट के लिए काफी इंपॉर्टेंट थी and to collect whatever resources were available as tax and tribute. And यहाँ पे जो है वो क्या करते थे कि टैक्स एज ए टैक्स जो है वो रिसोर्सेज यहाँ पे इकट्ठा किया करते थे लोगों से, या फिर ट्रिब्यूट जो होती है, राइट। ट्रिब्यूट जो होते हैं वो गिफ्ट होते हैं, गिफ्ट के तौर पे मीन जो इच्छा है आपकी, आप जो है यहाँ पे रूलर को दे सकते हैं। तो ये जो ट्रिब्यूट होते हैं वो टैक्स से जो है डिफरेंट होते हैं। ये भी चीज आपको यहाँ पे माइंड में रखनी है कि जो ट्रिब्यूट होते हैं वो टैक्स से डिफरेंट होते हैं, राइट। तो यहाँ पे जो है इन एरियाज में यहाँ पे ये रोड्स एंड रिवर्स को अपने कंट्रोल में किया करते थे एंड यहाँ के जो लोग यहाँ से जो भी गुजरते थे उनसे टैक्स लिए जाते थे या फिर उनसे जो है ट्रिब्यूट ये लिया करते थे। फॉर एग्जाम्पल जो अर्थशास्त्र है, राइट, जो कि एक वेद है जिसके बारे में हमने जो है वेदास जो लेसन है वहां पे पढ़ा था प्री वैदिक एज में या फिर वैदिक एज में। तो अर्थशास्त्र जो है वो हमें बताता है कि जो नॉर्थ वेस्ट है वो काफी इंपॉर्टेंट था मौर्यास के लिए। जो नॉर्थ वेस्ट एरिया है, यहाँ पे अपर वाला जो एरिया है तो वो काफी इंपॉर्टेंट था क्योंकि यहाँ से ब्लैंकेट्स जो है वो काफी लाया करते थे। ब्लैंकेट्स के लिए जो है वो काफी फेमस था जो नॉर्थ वेस्ट एरिया है, तो वो ब्लैंकेट्स की वजह से जो है इन एरियाज में उन्होंने कंट्रोल किया हुआ था। एंड साउथ इंडिया जो है वो गोल्ड के लिए या फिर जो प्रेशियस स्टोन्स होते हैं उसके लिए जो है वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट था। एंड वहां से ये चीजें जो है एज ए टैक्स या फिर एज ए ट्रिब्यूट जो है ये कलेक्ट किया करते थे, राइट।
So it is possible that these resources were collected as a tribute. तो इन इन सोर्सेज को जो है एज ए ट्रिब्यूट ही जो है मोस्टली कलेक्ट किया जाता था, एज ए गिफ्ट के तौर पे ही जो है यहाँ पे कलेक्ट किया जाता था। टैक्सेस जो है वो कम थे यहाँ पे। तो इसके बाद यहाँ पे कुछ फॉरेस्टेड रीजन्स भी थे, कुछ जंगली एरिया भी थे इनके कंट्रोल में। तो जो लोग इन जंगली एरिया में रहा करते थे वो आ, कुछ हद तक इंडिपेंडेंट भी थे। मीन उनके ऊपर जो है इनका इतना ज़्यादा कंट्रोल नहीं किया करता था, आ, नहीं होता था। But may have been expected to provide elephants, but ऐसा एक्सपेक्ट किया जाता था कि वो जो है एज ए ट्रिब्यूट कुछ फॉरेस्ट के फॉरेस्ट में जो चीज़ें अवेलेबल होती हैं वो रूलर्स को यहाँ पे वो प्रोवाइड करवाएंगे। लाइक एलिफेंट्स हो गए, टिम्बर, हनी एंड वैक्स जो है वो मौर्यन ऑफिशियल्स को वो प्रोवाइड करवाएंगे एज ए ट्रिब्यूट। तो इस तरह से यहाँ पे अलग अलग एरियाज को जो है कंट्रोल किया जाता था। पाटलिपुत्र जो है वो डायरेक्टली कंट्रोल में हुआ करता था रूलर के। एंड उसके बाद में जो इंपॉर्टेंट सिटीज थी तक्षशिला एंड उज्जैन जो हो गया, राइट, उनके उनके लिए यहाँ पे अपने जो रॉयल फैमिली के प्रिंसेस होते हैं उन्हें एज ए गवर्नर वहां पे भेज दिया जाता था एंड उनके जो लोकल कस्टम्स एंड रूल्स जो होते हैं उन्हें फॉलो किया जाता था एंड गवर्नर जो है वो उन एरिया को कंट्रोल किया करते थे। ओके, एंड अब जो है यहाँ पे कुछ रोड्स एंड रिवर्स को भी कंट्रोल में किया जाता था जो कि ट्रांसपोर्ट के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, या फिर टैक्स एंड ट्रिब्यूट जो रिसोर्सेज होते हैं, टैक्स एंड ट्रिब्यूट के तौर पे जो रिसोर्सेज है वो यहाँ से इकट्ठा किए जाते थे, right. And then forested regions हो गए, वहां से जो है वो एलिफेंट्स, टिम्बर, हनी या फिर वैक्स जो होते हैं वो भी वो इकट्ठा किया करते थे। इनके ऊपर जो है इनका कम कंट्रोल था, वो थोड़े से इंडिपेंडेंट थे जो फॉरेस्टेड एरियाज के जो लोग हुआ करते थे, राइट। तो इस तरह से यहाँ पे ये अलग अलग एरियाज को कंट्रोल करते थे। तो अभी हम यहाँ पे टैक्स एंड ट्रिब्यूट की बात कर रहे थे, तो ट्रिब्यूट की एक छोटी सी डेफिनेशन यहाँ पे दी गई है। जैसे जो टैक्सेस होते हैं उन्हें तो रेगुलर बेसिस के ऊपर ही कलेक्ट किया जाता है, राइट। बट जो ट्रिब्यूट है जो पॉसिबल है, अगर किसी पर्सन का मन है, जब वो पॉसिबल है वो उन्हें यहाँ पे दे सकता है एम्परर को, right. When it was possible from people who give a variety of things more or less willingly, right. अगर आपकी मर्जी है तो आप दे सकते हो एज ए ट्रिब्यूट, एक गिफ्ट जो है हम uh, इसे एक अनदर नेम दे सकते हैं, ओके। गिफ्ट के तौर पे भी जो है इसे यूज किया जा सकता था। तो नाउ अब हम यहाँ पे बात करेंगे about the emperor and the capital city कि जो एम्परर है वो कैपिटल सिटी को किस तरह से चलाता था एंड वहां पे क्या क्या चीजें आपको देखने को मिलेंगी उसके बारे में हम बात करेंगे। तो यहाँ पे क्या था कि एक ग्रीक रूलर थे वेस्ट एशिया के जिनका नेम था सेल्यूसिस निकेटर। उन्होंने जो है अपने एक पर्सन को जिनका नेम था मेगास्थीन, राइट, उन्हें जो है यहाँ पे चंद्रगुप्त मौर्य के कोर्ट में भेजा था। यहाँ पे चंद्रगुप्त मौर्य जब रूलर थे तो उन्हें जो है वहां पे उनके कोर्ट में भेजा था एज एन एम्बेसडर, ओके। तो मेगास्थीन्स जो है वो यहाँ पे उनके कोर्ट में आए थे चंद्रगुप्त मौर्य के कोर्ट में। तो उन्होंने जो है वहां पे सारी चीजें अपनी आंखों से देखी थी कि वहां पे कोर्ट में किस तरह से वो रूल किया करते थे चंद्रगुप्त मौर्य।
तो इस चीज को जो है उन्होंने अपने एक अकाउंट में लिख दी थी, एक बुक जो है उसमें यहाँ पे हर एक चीज जो है उन्होंने नोट डाउन कर दी थी। तो उसका एक छोटा सा पार्ट जो है वो अब हम यहाँ पे देखेंगे कि किस तरह से यहाँ पे जो एम्परर है वो उनका क्या शान शौकत थी, किस तरह से वो रहा करते थे। ओके, तो यहाँ पे वो बताते हैं मेगास्थनीज कि जो ओकेजन्स के ऊपर जो एम्परर है वो पब्लिक में अपीयर हुआ करते थे, जब उन्होंने जो है आम लोगों के पास जाना होता था एम्परर ने, तो उस दिन को जो है एक ग्रैंड रॉयल प्रोसेशन के तौर पे सेलिब्रेट किया जाता था, एक त्योहार के तौर पे जो है उसे जो है सेलिब्रेट किया जाता था। उन्हें जो है गोल्डन प्लैंक्विन में जो एक, एक सोने की जो पालकी होती है उसमें ले जाया जाता था एम्परर को। एंड उनके जो गार्ड्स होते हैं वो एलिफेंट्स के ऊपर जो है वो राइड करते हैं, उसके ऊपर वो बैठे होते हैं उनके पीछे यहाँ पे। एंड इन एलिफेंट्स को गोल्ड एंड सिल्वर के साथ जो है डेकोरेट भी किया जाता है। ओके, एंड कुछ गार्ड्स जो है अपने साथ ट्रीज जो होते हैं वो लेके जाते थे एंड इनके ऊपर, इन ट्रीज के ऊपर लाइव बर्ड्स जो होते हैं वो रखे जाते थे। एंड कुछ लाइक यहाँ पे ट्रेंड पैरट्स जो होते हैं, तोते जो ट्रेंड होते हैं, जो बोलते हैं, बातचीत करते हैं, वो भी रखे जाते थे इन ट्रीज के ऊपर। ओके, एंड जो कि एम्परर के हेड के आसपास जो है वो सर्कल करते रहते, घूमते रहते हैं। ओके, एंड जो राजा हैं, जो किंग है, वो ऑलमोस्ट जो है सराउंड रहते हैं with the armed women. Okay, एक तरह से जो वुमेन में भी थी उनकी आर्मी में, तो उनके उसके साथ जो है वो सराउंड रहते हैं, घिरे रहते हैं। उन्हें जो है ये डर रहता था कि हो सकता है कि कोई उन्हें मारने की कोशिश भी कर सकता है। एंड इसी की वजह से राजा के कुछ स्पेशल सर्वेंट्स भी हुआ करते थे जो कि उनके खाने को पहले टेस्ट करते थे, देन उसके बाद में जो राजा है वो खाना खाया करते थे। ओके, एंड जो राजा है वो अपने बेडरूम में, सेम बेडरूम में जो है दो रात से ज्यादा वो नहीं सोते थे। मीन अपने जो बेडरूम है वो आफ्टर टू डेज वो चेंज करते ही रहते हैं, right. And if we talk about the Pataliputra जो कि मॉडर्न पटना में लोकेटेड है, प्रेजेंटली जो है वो पटना में लोकेटेड है, तो पाट, अगर पाटलिपुत्र की बात करें तो वो लिखते हैं कि जो पाटलिपुत्र है वो एक काफी बड़ी सिटी है, काफी ब्यूटीफुल सिटी है। एंड इसे जो है इसके इर्द गिर्द काफी मैसिव वॉल जो है वो बनाई गई है। एंड अराउंड 570 टावर्स यहाँ पे बनाए गए हैं, 64 गेट्स हैं यहाँ पे। ओके, एंड देन उसके बाद में टू और थ्री स्टोरी बिल्डिंग्स भी यहाँ पे बनाई गई हैं जो कि वुड से या फिर मड ब्रिक से यहाँ पे बने हुए हैं पाटलिपुत्र में। ओके, एंड देन किंग का जो पैलेस है, जो राजा का पैलेस है, ये भी जो है वुड से बना हुआ है। तो ये भी चीज आपको यहाँ पे माइंड में रखनी है। अगर आर्किटेक्चर की बात करें तो मोस्टली जो है इनके वुड ही यहाँ पे यूज करते थे। मौर्यन एम्पायर में जो है वुड का काफी ज्यादा यूज किया गया था इनके पैलेसेस को बनाने के लिए। ओके, एंड बट जो है इन्हें काफी ज्यादा डेकोरेट भी किया गया था। स्टोन कार्विंग्स जो होती हैं, मीन पत्थरों के ऊपर जो है मूर्तियां यहाँ पे बनाई गई थी, सुंदर मूर्तियां जो होती हैं उसके साथ ही इसे डेकोरेट भी किया गया था।
And it is surrounded with the gardens and इस पैलेस के आसपास जो है काफी गार्डन्स भी बनाए गए थे एंड इन गार्डन्स में जो है बर्ड्स को भी रखा जाता था। तो ये चीजें यहाँ पे किसने लिखी हैं? ये मेगास्थनीज ने अपने अकाउंट में लिखी हैं। मेगास्थनीज जो है एज एन एम्बेसडर, एक राजदूत के तौर पे जो है वो हमारे भारत में आया था चंद्रगुप्त मौर्य के कोर्ट में। ओके, एंड जो भी चीजें उन्होंने वहां पे देखी थी वो अपने अकाउंट में उन्होंने लिखी हैं, राइट। अब Ashoka की बात करेंगे। Ashoka जो कि ग्रैंडसन थे चंद्रगुप्त के, ओके, ग्रैंडसन थे ये चंद्रगुप्त के, उनकी बात करेंगे जो कि काफी यूनिक रूलर थे। तो सबसे फेमस मौर्यन रूलर कौन थे? वो Ashoka ही थे। एंड वो एक ऐसे रूलर थे जिन्होंने जो है अपने मैसेज को लोगों तक पहुंचाने के लिए इंस्क्रिप्शंस का यूज किया था। मीन जैसे कि ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि पिलर्स जो होते हैं, राइट, पिलर्स के ऊपर जो है इन्होंने काफी ज्यादा इंस्क्रिप्शंस लिखी थी, उनके ऊपर जो है इन्होंने इंस्क्राइब करवाया था। ओके, इंस्क्रिप्शन लिखी थी। And most of the Ashoka की जो भी इंस्क्रिप्शंस हैं उनके लिए लैंग्वेज कौन सी यूज की गई है? प्राकृत लैंग्वेज, जो कि लोकल लैंग्वेज होती है, आम लोगों की ये लैंग्वेज होती है, लोकल लैंग्वेज में ही जो है इसे लिखा गया था। एंड ब्राह्मी स्क्रिप्ट जो है, ब्राह्मी स्क्रिप्ट भी आम लोग जो होते हैं, जो कॉमन पीपल होते हैं, वो इसे इजीली समझ आते हैं, ज्यादा पढ़ने लिखने की इसे जरूरत नहीं होती है इसके लिए। अब जो है हम देखते हैं कि Ashoka ने वॉर को क्यों गिव अप कर दिया था, क्योंकि एक समय में यहाँ पे Ashoka की एक वॉर हुई थी कलिंगा में। ओके, कलिंगा जो है कोस्टल ओडिशा, जो प्रेजेंट का मॉडर्न जो इरा का जो कोस्टल पार्ट है यहाँ पे, ओके, ओडिशा का, वहां पे जो है उसे कलिंगा बोला जाता है, ये उसका एंशिएंट नेम है। मौर्य के समय में कोस्टल ओडिशा को कलिंगा बोला जाता था। ओके, तो यहाँ पे Ashoka जो है वो वॉर लड़ते हैं कलिंगा को अपने कंट्रोल में करने के लिए, इसे कंकर करने के लिए। बट जब वहां पे जो है ये वॉर होती है उसमें काफी ज्यादा वायलेंस होती है, काफी ज्यादा खून खराबा होता है, यहाँ पे ब्लड शेड होता है, वायलेंस होती है, तो वो देख के डर जाते हैं कि कितने जो यहाँ पे बेजान लोग हैं, या फिर अगर बात करें कि जो कितने मासूम लोग जो हैं उनकी यहाँ पे डेथ हो रही है, जिनका कोई भी यहाँ पे कसूर नहीं है, कुछ भी ऐसा जो है उन्होंने गलत काम नहीं किया है, बट फिर भी जो है उनकी डेथ हो रही है यहाँ पे इस वॉर में। तो वो ये डिसाइड करते हैं कि आप जो है कोई और वॉर वो यहाँ पे नहीं लड़ेंगे, वो जो मासूम लोगों की डेथ यहाँ पे नहीं कर सकते, उनकी हत्या नहीं कर सकते हैं। ओके, एंड वो पूरी हिस्ट्री में all over the world, all over the world पूरी हिस्ट्री में वो एक ऐसे किंग है जिन्होंने वॉर को गिव अप कर दिया था, इवन जो है उसे जीतने के बाद भी जो है, ओके, इस कॉन्क्वेस्ट को ही जो उन्होंने गिव अप कर दिया था, इवन वॉर को वो जीत जाते हैं, कलिंगा जो उनके कंट्रोल में आ भी जाता है, बट बाद में जो उसे वो छोड़ देते हैं, इतना ज्यादा खून खराबा जो है उनसे सहन नहीं होता है, राइट।
अब Ashoka की जो इंस्क्रिप्शंस हैं, राइट, वो जो है कलिंगा वॉर को डिस्क्राइब भी करती हैं। ओके, तो क्या क्या ये वहां पर डिक्लेयर किया हुआ है इंस्क्रिप्शंस के ऊपर, क्या वहां पे लिखा हुआ है? तो वो बोलते हैं 8 इयर्स आफ्टर बिकमिंग किंग, कि राजा बनने के 8 साल के बाद में जो है मैंने कलिंगा को कंकर किया। ओके, एंड इसमें जो है around lakh and half people, mean, uh, जो है 1.5 लाख जो लोग थे उन्हें कैप्चर किया गया था एंड 1 लाख से ज्यादा लोगों की डेथ हो गई थी, जिसकी वजह से जो है मैं दुख से भर जाता हूँ। वाई, क्यों, क्यों मैं दुख से भर गया था? Whenever an independent land is conquered, जब एक इंडिपेंडेंट लैंड को जो है कंकर किया जाता है, अपने कंट्रोल में किया जाता है, तो लाखों की संख्या में लोगों की डेथ होती है एंड उनमें से कई लोगों को जो है प्रिजनर भी बना लिया जाता है, बंदी भी बना दिया जाता है। एंड इसमें जो ब्राह्मण्स होते हैं या जो साधु संत होते हैं उनकी भी हत्या हो जाती है, वो भी मर जाते हैं। ओके, एंड जो लोग अपने रिलेटिव से, अपने फ्रेंड से काफी काइंड होते हैं, उनकी नेचर काफी अच्छी होती है, राइट, अपने स्लेव की तरफ या फिर अपने सर्वेंट्स की तरफ जो काफी अच्छे होते हैं, काइंड होते हैं, उनकी भी डेथ हो जाती है। एंड इवन जो है अपने लव्ड वंस जो होते हैं, उनके फैमिली मेंबर्स जो होते हैं, उनकी भी डेथ हो जाती है। Okay, that is why I am sad, इसी की वजह से मैं दुख में हूँ, मैं दुखी हूँ। And have decided to observe the Dhamma and to teach others about it as well. तो मैंने अब जो है धम्मा को ऑब्जर्व कर लेता हूँ, राइट, मैं अब जो है वॉर को गिव अप कर दूंगा एंड यही चीजें जो है मैं डिसाइड करता हूँ कि मैं दूसरे लोगों को भी सिखाऊंगा। Okay, I believe that winning people over through Dhamma is much better than conquering them before the through the force, right. Dhamma के साथ जो है अगर आप लोगों को कंकर करते हो प्यार के साथ, राइट, एक अच्छी जो है टीचिंग्स देके अगर जो है अगर आप लोगों को कंकर कर सकते हो, ये चीज यहाँ पे जो है बेटर है देन दी फोर्स। जबरदस्ती जो है मैं कंकर नहीं करना चाहता हूँ, प्यार के साथ, धम्मा के साथ, टीचिंग्स देके, उनसे बातचीत करके जो है मैं यहाँ पे कंकर करना चाहता हूँ। ओके, तो वो बोलते हैं कि इस मैसेज को जो है फ्यूचर के लिए मैं इंस्क्राइब कर रहा हूँ सो that कि मेरा बेटा, मेरा पोता, ग्रैंडसन, राइट, वो जो है वॉर के बारे में सोचे भी ना, right. And instead they should try to think about how to spread Dhamma. तो उन्हें जो है ये सोचना चाहिए कि धम्मा को किस तरह से स्प्रेड करना है, राइट। धम्मा के बारे में जो है अब नेक्स्ट, uh, स्लाइड्स में हम कवर करेंगे धम्मा क्या चीज है, राइट। तो धम्मा को जो है वो फॉलो करना चाहते थे। अब जो है वो बोलते हैं कि धम्मा के थ्रू हमें जो है लोगों को कंकर करना है, उन्हें जीतना है, ना कि फोर्स के साथ, राइट। तो अब जो है Ashoka का धम्मा जो है वो क्या था वो देखेंगे कि अब धम्मा जो है वो जिसे फॉलो करना चाहते, जिसके थ्रू जो है वो लोगों को अपने, अ, उसने जो है कंकर करना चाहते थे, जीतना चाहते थे, वो क्या चीज है।
तो Ashoka का धम्मा जो है इसमें किसी भगवान की वर्शिप, उसकी पूजा इन्वॉल्व नहीं है, ना ही जो है वो सेक्रीफाइसेस यहाँ पे उसमें इंक्लूडेड है, राइट। तो Ashoka का धम्मा जो है इसमें ना ही किसी भगवान की पूजा की जाती है, ना ही यहाँ पे कोई भी आहुतियां दी जाती, सेक्रीफाइसेस किए जाते हैं या फिर यज्ञ किए जाते हैं। ओके, तो वो बोलते हैं he felt that just as a father tries to teach his children, जिस तरह से एक पिता अपने बच्चों को टीच करने की कोशिश करता है, he had a duty to instruct his subjects. तो यहाँ पे राजा की भी ड्यूटी है कि वो अपनी प्रजा को इंस्ट्रक्शंस दे, उन्हें जो है वो टीच करे, सही चीजें जो है वो टीच करे। ओके, तो जो Ashoka थे वो बुद्धा, जो लॉर्ड बुद्धा थे, बुद्धिज्म से जो है वो काफी प्रभावित थे। उसमें कोई भी ऐसे रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं थे जो कि हिंदुइज्म में थे उस समय में। ओके, तो वो इसी की वजह से जो है बुद्धा की टीचिंग्स को ज्यादा वो फॉलो करते थे, उनसे जो है काफी ज्यादा वो इंस्पायर्ड थे। ओके, तो वो बोलते हैं there were a number of problems that troubled him, people in the empire follow different religions. तो वो बोलते हैं कि यहाँ पे आ, कई ऐसी चीजें हैं जो कि मुझे दुख पहुंचाती हैं। उनकी एम्पायर में जो लोग हैं वो डिफरेंट रिलीजन्स को फॉलो करते हैं, जिसकी वजह से उनके बीच में जो है कंफ्लिक्ट भी हो जाते हैं, वो आपस में लड़ना भी स्टार्ट कर देते हैं। ओके, एनिमल्स जो है उनकी आहुतियां यहाँ पे दी जाती हैं, उन्हें सेक्रीफाइस किया जाता है। एंड स्लेव्स एंड सर्वेंट्स जो होते हैं उन्हें इल ट्रीट किया जाता है, गलत उनके साथ व्यवहार किया जाता है। एंड इवन जो है नेबर्स में एंड फैमिलीज में भी यहाँ पे लड़ाइयाँ होती हैं इन धर्मों की वजह से, क्योंकि जो लोग हैं वो आपस में डिफरेंट रिलीजन्स की वजह से बटे हुए थे उस समय में। तो ये चीजें देख के उन्हें जो है काफी दुख हुआ करता था। ओके, एंड Ashoka ये फील करते हैं कि अब जो है ये उनकी ड्यूटी है इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना। सो, इसी की वजह से उन्होंने जो है कुछ ऑफिसर्स को अपॉइंट किया था, जिन्हें जो है वो क्या बोलते थे, धम्मा महामत बोलते थे, धम्मा महामता, राइट, जो कि एक जगह से दूसरी जगह पे जाते थे एंड वो धम्मा के बारे में लोगों को टीचिंग्स देते थे कि जो यहाँ पे सभी जो लोग हैं वो इक्वल हैं, हमें लड़ना नहीं है, हमें जो है इस तरह की टीचिंग्स को फॉलो करना है जिसके थ्रू हम जो है इकट्ठे रह सके। तो ये चीजें जो है वो ये टीचिंग्स लोगों तक पहुंचाना चाहते थे। इन टीचिंग्स को लोगों तक पहुंचाने के लिए उन्होंने ऑफिसर्स जो थे वो अपॉइंट किए थे, जिनका नाम था धम्मा महामाता, जो कि एक जगह से दूसरी जगह पे जाते थे, from one place to another place, and Dhamma के बारे में लोगों को यहाँ पे टीचिंग्स देते थे। इसके साथ साथ जो है Ashoka ने रॉक्स एंड पिलर्स के ऊपर भी अपने मैसेजेस को इंस्क्राइब किया है एंड इवन जो है अपने ऑफिसर्स को इंस्ट्रक्ट भी किया है कि इस मैसेज को आप जो है पढ़ के सुनाएंगे उन पर्सन्स को जो खुद पढ़ना लिखना नहीं जानते हैं। ऐसा भी इंस्ट्रक्शंस इन्होंने अपने ऑफिसर्स को दिया हुआ था। ओके, एंड अपने कुछ मैसेंजर्स Ashoka ने दूसरी कंट्रीज में भी भेजे थे, लाइक सीरिया हो गया, इजिप्ट हो गया, ग्रीस हो गया एंड श्रीलंका हो गया धम्मा को एक तरह से वहाँ तक पहुँचाने के लिए, इन इन आइडियाज को वहाँ तक भी पहुँचाने के लिए। तो इन्होंने जो है रोड्स बनाई थी, कुएँ जो होते हैं वो यहाँ पे खुदवाए थे, रेस्ट हाउसेस भी बनाए थे Ashoka ने अपने एरियाज में। एंड इवन जो मेडिकल ट्रीटमेंट होता है उसकी भी इन्होंने जो है अरेंजमेंट की थी ह्यूमन बींग्स के लिए भी एंड इवन एनिमल्स के लिए भी। मीन अब जो है ये प्रजा को इस तरह से जीतना चाहते थे यहाँ पे धम्मा के थ्रू, ना कि फोर्स के थ्रू। तो ये है Ashoka का धम्मा, राइट। मीन इक्वालिटी जैसे जो आइडियाज होते हैं वो यहाँ पे लोगों तक पहुंचाने हैं, हमें जो है आपस में लड़ना नहीं है। तो अपने मैसेजेस जो Ashoka के यहाँ पे उनकी प्रजा के लिए क्या मैसेजेस हैं वो देखेंगे। Ashoka's messages to his subjects. तो यहाँ पे जो लोग थे डिफरेंट तरह के रिचुअल्स को परफॉर्म किया करते थे जब वो बीमार होते थे, राइट। जैसे कि आपने देखा है यहाँ पे वेदास के समय में तो वहाँ पे जो है काफ़ी सारी हिम्स लिखी गई हैं या फिर सेक्रीफाइसेस भी परफॉर्म किए जाते थे उस समय में वैदिक पीरियड में। तो जब उनके चिल्ड्रन जो होते हैं, जब उन, उनकी शादी होती है तो उस समय भी जो है काफ़ी सारे यहाँ पे रिचुअल्स होते हैं, रीति रिवाज परफॉर्म किए जाते हैं। जब लोग बीमार होते तब भी काफ़ी सारे जो है रिचुअल्स परफॉर्म किए जाते हैं। जब कोई बच्चे का जन्म होता है तब भी काफ़ी रिचुअल्स किए जाते हैं एंड जब कोई पर्सन जर्नी पे जाता है तब भी काफ़ी रिचुअल्स किए जाते हैं। तो वो ये बोलते हैं अपनी प्रजा को कि ये जो रिचुअल्स हैं वो यूजफुल नहीं है, ओके। अगर if instead people observe other practices, अगर जो लोग हैं वो दूसरे काम करे इनको छोड़ के, तो वो जो है ज्यादा फ्रूटफुल हो सकता है। बट ये अदर प्रैक्टिसेस है कौन सी जिसे जो है लोगों को फॉलो करना है इन रिचुअल्स को छोड़ के, वो है कि स्लेव्स एंड सर्वेंट्स की तरफ तरफ जो है हमें जेंटल रहना है, हमें उनसे जो है प्यार से बोलना है। जो एल्डर वन होते हैं, जो बड़े बुजुर्ग होते हैं, उनकी रिस्पेक्ट करनी है। एंड जितने भी क्रिएचर्स हैं यहाँ पे धरती पे, उन्हें जो है कंपैशन के साथ ट्रीट करना है, मीन सभी को इक्वल समझना है। ब्राह्मण्स एंड मॉन्क्स जो होते हैं उन्हें गिफ्ट देने हैं। And it is both wrong to praise one's own religion और क्रिटिसाइज अनदर, क्योंकि लोग जो थे वो क्या करते थे, अपने रिलीजन की प्रेज करते थे बट दूसरे के रिलीजन की जो है उसे वो क्रिटिसाइज करते थे। तो वो बोलते हैं ये चीज गलत है, okay. Each each one should respect the other religion, हमें जो है दूसरे पर्सन के रिलीजन की भी हमें जो है रिस्पेक्ट करनी है। अगर पर्सन जो है वो अपने uh, जो है वो रिलीजन की प्रेस करता है एंड दूसरे रिलीजन को जो है वो क्रिटिसाइज करता है, तो इस तरह से जो है वो अपने रिलीजन को ही हार्म पहुँचा रहा है, उससे ही नुकसान पहुँचा रहा है, अपने रिलीजन का जो एक व्यू है वो लोगों तक गलत पहुँचा रहा है, राइट। देयरफॉर तो हमें जो है मेन आइडिया जो होते हैं दूसरे रिलीजन के, उन्हें समझने की कोशिश करनी चाहिए कि दूसरे रिलीजन को क्रिटिसाइज नहीं करना चाहिए, उनके आइडियाज को भी समझने की कोशिश करनी चाहिए एंड उन्हें भी जो है हमें रिस्पेक्ट करना चाहिए, राइट।
बट अब क्या होता है, अराउंड twenty, twenty two hundred year ago जो मौर्यन एम्पायर है वो कोलैप्स हो जाती है, क्योंकि ये जो एम्पायर थी ऑल ओवर द इंडिया फैली हुई थी। आपने देखा है अलग अलग एरियाज में इनका कंट्रोल हुआ करता था, काफी बड़ी एम्पायर थी ये। बट ये जो 2200 ईयर्स एगो जो है वो कोलैप्स हो जाती है, वो नष्ट हो जाती है एंड इसकी जगह पे कई छोटे छोटे जो किंगडम्स होते हैं वो राइज हो जाते हैं, जो कि, अ, इनको मौर्यन के समय में जो गवर्नर्स हुआ करते थे, जो कि मौर्यस के अंडर कंट्रोल में हुआ करते थे, अब जो है वो अपनी किंगडम्स बना लेते हैं छोटी छोटी। ओके, तो देखते हैं कौन कौन सी थी। North west and north India के पार्ट में यहाँ पे इंडो ग्रीक्स थे, जिन्होंने अराउंड 100 ईयर्स तक यहाँ पे राज किया था, रूल किया था नॉर्थ वेस्ट में and in parts of the north India, जिन्हें इंडो ग्रीक्स भी बोला जाता है। तो इन्होंने 100 सालों तक वहां पे राज किया था। एंड उनके बाद में यहाँ पे जो है कुछ सेंट्रल एशियन पीपल थे, शाकाज आ जाते हैं, राइट। अब जो है इनके बाद में शाकाज यहाँ पे आ जाते हैं, जिन्होंने north west, north and western India में इनका कंट्रोल रहता है। तो सबसे पहले कौन से आ गए? Shakas. Okay, and some of these kingdoms lasted for about 500 years, mean around 500 years तक जो है इन्होंने वहां पे रूल भी किया था। इन ये जो किंगडम यहाँ पे छोटी मोटी राइज होती है। <clears throat> अब जो है इन शाकास को जो है कौन डिफीट करता है? जो गुप्तास थे, क्योंकि मौर्यास के बाद में अगर कोई बड़ी किंगडम यहाँ पे नॉर्थ इंडिया में आई थी वो थी गुप्तास थे। ओके, तो मौर्यस के बाद में यहाँ पे शाकास आते हैं, कुछ इंडो ग्रीक रूलर्स भी यहाँ पे रहते हैं। तो इनको अब शाकास को कौन डिफीट करता है? गुप्तास जो होते हैं, गुप्ता रूलर्स इन्हें डिफीट करते हैं। ओके, एंड अब क्या था यहाँ पे, Shakas in turn were followed by the Kushanas about 2000 years ago. तो शाकास के बाद में यहाँ पे जो है अराउंड कुशानास भी आते हैं। Shakas in turn were followed by the Kushanas. कुछ एरिया में अभी भी शाकास थे, कुछ एरिया में यहाँ पे गुप्तास किंग ने जो है इन्हें हरा दिया था, बट कुछ एरिया में अभी भी थे शाकास। तो इन शाकास को जो है कुशानास ने ही हराया था अराउंड 2000 ईयर्स एगो। ओके, अब जो है नॉर्थ एंड जो सेंट्रल इंडिया का पार्ट है वहां पे चंद्रगुप्त मौर्य के जनरल हुआ करते थे एक समय में, जिनका नाम था पुष्यमित्र शुंगा। अब जो शुंगा किंगडम यहाँ पे आता है, राइट, कुशानास के बाद में शुंगास आते हैं, वो अपनी किंगडम यहाँ पे नॉर्थ एंड सेंट्रल इंडिया में जो है बना लेते हैं। एंड जो शुंगास जो हैं इन्हें जो है एक और डायनेस्टी फॉलो करती है, वो है कानवास। शुंगास के बाद में यहाँ पे कानवास आ जाते हैं एंड उसके बाद में गुप्ता एम्पायर जो है वो 1700 साल पहले जो है यहाँ पे गुप्ता एम्पायर एक पूरे, पूरे एरिया में जो है अब उनका ही रूल रहता है। पहले यहाँ पे शाकास को उन्होंने कुछ एरिया में हराया था, बट अब जो है यहाँ पे कानवास को भी जो है वो हरा देते हैं, तो गुप्ता एम्पायर वहां पे बन जाती है, इस्टेब्लिशमेंट उनकी गुप्ता एम्पायर की बन जाती है। ओके, तो ये तो शाकास हो गए, देन शुंगास हो गए एंड कानवास हो गए, ये छोटी छोटी एम्पायर्स थी। उसके बाद में गुप्ता, गुप्ता एम्पायर यहाँ पे नॉर्थ इंडिया में आती है।
एंड जो शाकास थे इन्होंने जो है वेस्टर्न इंडिया की अगर बात करें, वेस्टर्न इंडिया में भी इनका कंट्रोल हुआ करता था, तो वहां पे भी सतवाहनास ने जो है इनके साथ काफी जो है बैटल्स लड़ी थी। एंड सतवाहनास जो है वो वेस्टर्न एंड सेंट्रल पार्ट जो है इंडिया का उसे जो अपने कंट्रोल में कर लेते हैं सतवाहनास। ओके, अलग अलग एरिया में अलग अलग जो इनके जो है लड़ाई होती है, काफी छोटे छोटे किंगडम्स यहाँ पे आते हैं, एक दूसरे से वो लड़ते रहते हैं एंड एक दूसरे से वो जो इन एरियाज को अपने कंट्रोल में करते रहते हैं। ओके, एंड ये सतवाहना किंगडम जो है जो कि 2100 साल पहले इस्टेब्लिश हुआ था, ये जो है 400 साल तक वहां पे एक तरह से रूल करता है। एंड उसके बाद में 1700 साल पहले एक नई फैमिली आती है जिसे जो है वकाटकास बोला जाता है, वो सेंट्रल इंडिया में एंड वेस्टर्न इंडिया में जो है वो एक तरह से काफी पावरफुल हो जाते हैं। एंड साउथ इंडिया की बात करें तो यहाँ पे चोलास, चेरास एंड पांड्यास आ जाते हैं। Okay, and they rule between 2200 and 1800 years ago. And अगर 1500 साल पहले की बात करें तो यहाँ पे लार्ज किंगडम्स थे लाइक पलवाज एंड चालुक्यास आ जाते हैं। चोलास, चेरास एंड पांड्यास के बाद में कौन आता है? पालवाज एंड चालुक्यास आते हैं, राइट। एंड कुछ और भी यहाँ पे किंगडम्स एंड किंग्स थे, तो and we know about from about them from their coins and inscriptions as well as from the books. तो उनके बारे में हमें जो है कहाँ से पता चलता है, ये जो किंगडम्स वहां पे राइज होती हैं मौर्यास के बाद में, इनके बारे में हमें कहाँ से पता चलता है? हमें वहां से कॉइन्स एंड इंस्क्रिप्शंस मिले हैं एंड इवन कुछ बुक्स भी मिली हैं, तो वहां से हमें जो है इन छोटी छोटी किंगडम्स के बारे में पता चलता है कि मौर्यास के बाद में कौन कौन सी किंगडम्स आई थी, कौन कौन से एरियाज में। ओके, तो यहाँ पे कुछ और भी चेंजेस हो रहे थे जिसमें ऑर्डिनरी मैन एंड वुमेन जो है उनका भी एक मेजर रोल रहता है। लाइक like यहाँ पे एग्रीकल्चर जो है वो काफी फैल रहा था, काफी स्प्रेड उसका हो रहा था। नए टाउन्स जो हैं वो यहाँ पे ग्रोथ हो रही थी, कुछ क्राफ्ट प्रोडक्शन हो गया, ट्रेड हो गया, इसकी भी काफी ग्रोथ हो रही थी। एंड जो ट्रेडर्स होते हैं, जो व्यापारी हैं, उन्होंने नए रूट्स को भी फाउंड कर लिया था। ओके, अपने सब कॉन्टिनेंट के अंदर ही, हमारे भारत के अंदर ही एंड इवन उसके बाहर भी कि दूसरी कंट्रीज के साथ किस तरह से हमें जो है व्यापार करना है, किस तरह से हमें जो है कौन से मैप को फॉलो करना है, कौन से रूट के थ्रू हमें जो है वहां पे जाना है। कुछ जो सी रूट्स होते हैं वेस्ट एशिया की तरफ वो भी इन्होंने फाउंड कर लिए थे, like East Africa and South East Asia की तरफ भी जो है इन्होंने सी रूट्स को ओपन अप कर लिया था। ओके, कई बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स यहाँ पे बन रही थी एंड अर्लीस्ट टेम्पल्स हो गए, स्तूपास यहाँ पे बन रहे थे जिसके बारे में हम फर्दर पढ़ेंगे स्तूपास क्या होते हैं। बड़े कई सारी बुक्स जो है वो भी लिखी जा रही थी यहाँ पे। साइंटिफिक डिस्कवरीज जो होती हैं वो भी यहाँ पे हो रही थी इसी समय में, अराउंड 1500 साल तक की अगर हम यहाँ पे बात करें तो इसमें ये चेंजेस आ रहे थे। ओके, तो ये जो चेंजेस थी ये साइमल्टेनियसली हो रही थी, that is at the same time, same time जो है ये साथ साथ में सारे चेंजेस हो रहे थे, किस तरह से जो लोग थे वो डेवलप हो रहे थे यहाँ पे, सारी चीजें जो है आप लोगों को पता चल रही थी। एग्रीकल्चर डेवलप हो रहा है, नए टाउन्स आ रहे हैं, क्राफ्ट प्रोडक्शन, ट्रेड हो गया, राइट, वो भी डेवलप हो रहा है।
एंड ट्रेडर्स ने जो है नए रूट्स को जो है एक्सप्लोर किया है सब कॉन्टिनेंट के अंदर भी एंड सब कॉन्टिनेंट के बाहर भी, West Asia, East Africa, South East Asia की तरफ हो गया। ओके, नई बिल्डिंग्स यहाँ पे बन रही थी एंड साइंटिफिक डिस्कवरीज भी यहाँ पे हो रही थी, राइट। So with this.